शिव को जिन अलग-अलग नामों से बुलाया जाता है उनमें से सोम एक महत्वपून नाम है सोम शब्द का मतलब है मधोशी अगर मधोशी नहीं होगी तो आप कभी भी परम शून्य में कूदने के लिए दिवाने नहीं होगे जो की मुक्ति का एक मात्र रास्ता है इसलिए सोम या सोम सुन्दर शिव के सबसे प्रमुख नामों में से एक है हमेशा मधोश मगर पूरी तरह सजग तो कहानी इस तरह शिव कैलाश के पास पूरी मधोशी की हालत में बैठे थे पूरे भारत में खबर फैल गई कि वहाँ एक आदमी बैठा हुआ है इतना शांदार आदमी कि धीरे धीरे साल दर साल साल दर साल लोगों ने वहाँ की यात्रा करनी शुरू कर दी एक लड़की थी जो हिमालाय राजी की राजकुमारी थी उसका नाम था पारवती जब उसने ये सुना वो बोली मैं जाकर उन्हें देखना चाती उसने जैसे ही उन्हें देखा वो उनसे पूरी तरह अभी भूत हो गई वो बोली मैं शादी करूँगी तो सिर्फ इसी आदमी से फिर किसी और ने साज़ेश रची और वो विवाह के लिए तयार हो गए एक भव्य शादी आयोजित की गई सारे महत्वपून लोग वहां मौजूद थे दुलहन सजी समरी बैठी थी हर कोई दुलहे का इंतजार कर रहा था और फिर दुलहा आया शेवंदराय पूरे शरीर पर राक बालों में जटाएं पूरी तरह मधोश और उनके मित्र भूत, पिशाच और टेड़े मेड़े प्राणी तरह तरह की आवाजे निकाल रहे थे पारवती की मा मीना ने इस आदमी और उसके दोस्तों को देखा और जब उन्होंने सोचा कि उनकी बेटी इस आदमी से शादी करने जा रही है तो वो बेहोश होकर गिर पड़ी उन्हें होश में लाए गया वो पूरी तरह टूट चुकी थी मैं अपनी बेटी को इस आदमी को कैसे सौप दूँ ये जंगली है और बिलकुल असभ्य है ये आदमी भी नहीं है ये कुछ और है फिर पारवती ने जाकर शिव से विंती की मेरे लिए आपका हर रूप ठीक है आप किसी वज़े से इस भायंकर रूप में आए है मेरे लिए ये भी ठीक है पर मेरी मा के लिए एक अच्छा रूप धारण कर लीजी उन्होंने का ठीक है और बहुत सुन्दर और भव्य रूप धारण कर लिए उस रूप को सोम सुन्दर कहा गया मधोश मगर सुन्दर वो पूरी तरह नशे में धुत थे आँखे चड़ी हुई थी मगर वो बहुत खूपसूरत बन गए फिर मीना होश में आई और वहां खड़े शानदार शक्स को देखा और बोली मैं अपनी बेटी का हाथ इस व्यक्ति को सौंपना चाहूँगी उसे नहीं मधोश ही ध्यान मगन होने का एक महत्वपून गुण है अगर ये नहीं होगा अगर आप मधोश नहीं होगे तो आप सहज होकर कैसे बैठेंगे ये भयंकर परिशानी होगी सिर्फ इस तरह बैठे हुए किसी चीज पर ध्यान केंदरित करने की कोशिश इसलिए ये शिव का मूल गुण है तो उनके सिर पर चंद्रमा है जो इस बात का प्रतीक है कि वो हमेशा खुदी मधोश होते हैं किसी पदार्थ से नहीं शिव के लगातार सोमरस पीने का मतलब है वो शराबी नहीं थे वो बस उस चांदनी को पीते रहते थे जिसे वो हमेशा अपने बालों पर रखते थे और लगातार मधोश रहते थे ये आनंदित स्थिति अपने आप में एक लक्ष नहीं है ये आनंदित स्थितियां कष्ट का डर मिटा दिती हैं जब कष्ट का डर नहीं होता जब मेरा क्या होगा ये विचार आपके अंदर से पूरी तरह खत्म होता है सिर्फ तभी आप जीवन की खोज करने का साहस करेंगे वरना आप सिर्फ उसे बचाना चाहेंगे चाहे करियर हो या कारोबार सब सुरक्षा के लिए शादी सुरक्षा के लिए सब कुछ सुरक्षा से जुड़ा है जब तक कष्ट का डर लगातार अपनी भूमी का निभारा है आप जीवन के गहरे आयामों में जाने का साहस नहीं करेंगे सिर्फ जब आप इस तरह मधोश मगर पूरी तरह सजक होते हैं तभी कष्ट का डर नहीं होता आप कहीं भी जाने के लिए तयार होते हैं झाल